और एक बड़ी खबर इस वक्ती सार्दा चिटफंड घोटाला मामले में राजिव कुमार को एक और नोटे सीबियाई भेज सकती है दरसल उन्हें हाजिर होने के लिए कहा गया था लेकिन अब तक राजिव कुमार सीबियाई के सामने पेश नहीं हुए हैं इस पूरे मामले में एक बार फिर अब राजिव कुमार के मुश्किल बढ़ सकती हम आपको ये भी बता दें कि कोट में उनकी गिरफतारी पर लगी रोक हटाईज गई ची तो सीबियाई ने सारदा चिट फंड घोटाले मामले में आज साइटी के जाच अधिकारी प्रभाकर नाक से पूछताज भी की है और कॉलकता की पूर्ग पुलिस कमिशनर राजीव कुमार अब तक सीबियाई के सामने हासर नहीं हुए हैं और इसकार सीबियाई उन्हें एक और नोटिस भेजने के तयारी में है राजीव के हाजर ना होने पर सीबियाई की एक टीम वकीलों से भी सला ले रही है कि अगर ऐसा होता है तो क्या कर सकते क्या कदम उठाए जा सकते हैं आशिका अमाई साथ इसमक्स जूट चुकी है आशिका वजए क्या बताई जारी क्यों अभी तक वो कोट में हाजर नहीं हुए जी देखे सीबियाई की तरफ से जो नोटिस लगातार ये कहा जा रहा है कि शुकरवार जब जो मियाद खतम होई सुप्रीम कोट की हुए उके बाद लगातार सीबियाई की तरफ से कोशिश की जा रही थी संपरक साद्मे की राजीज कुमार से ना वो फोन का जवाब दे रहे थे ना संदी दे रहे थे जिसके बाद CDI के अधिकारी जो है चालों की टीम जाकर के रविवार कोशान को उनके घर पे भी गए और दफ्तर भी गए जहांपर नोटिस देकर आए कल CID की तरफ से एक टीम जो है वो CDI पहुंची उन्होंने कित्थी दी सूत्रों की माने तो इस चिट्टी में ये कहा गया है कि स्विल कि अधिकारी जुड़ कोशिश ये हो रही है कि किसी लोव कोट में जो है राजीज कुमार एप्लिकेशन दे सके आवेदन कर सके अपनी बेल के लिए हाला कि यहां पर कोलकाता में हाइकोर्ट में क्यूंकि क्योंकि स्ट्राइक चल रही है लगातार कई दिनों से और इसी व किलो द्वारा अप्लिकेशन को कोट में खारिच कर दिया ये कहते हुए कि जरूरी दस्तवेज जो है वो फिलहाल वहाँ पर नहीं है ये माना जा रहा है कि राजीज कुमार फिलहाल कलकता में नहीं है बाहर है और जो है इसी लिए समय मांग रहे हैं सी बी आई के तरफ से ये कहा जा रहा है कि समय वो देने को तयार नहीं है इसी सिल्सिले में आज एक वरिष्ट वकील के घर पे जो है बैचक चल रही है सी बी आई के स्पी और डी स्पी वहाँ पर गए हैं और सला ले रहे हैं कानूनी सला ले रहे हैं कि किस तरह से आगे इस मामने पर बढ़ा ज करतें सी बी बिल्कुल जैसा कि जो पहली नोटिस दी गई है वो सी आर्टीसी की धारा 41 के तहट दी गई है जिसमें आरोपी माना गया है राजीज कुमार को मैं आपको बता दू इसके पहले शार्जा शिटपंड गोटाले में जिनको भी नोटिस दिया गया है वो धारा 160 के तहट दिया गया था यानि उन्हें विटनेस माना गया था तो साफ तोर पर ये देखा जा रहा है कि CBI अपना शिकंजा राजीज कुमार पर कसने को तयार है बहुत बस शुक्रिया आशिका आपका तमाम जानकारी के लिए तो कुल मिलाकर CBI के सामने उनको पेश होना था एक नोटिस उने भेजी गई लेकिन कहा गया कि वो है नहीं और ऐसे में दूसरी नोटिस भेजने के तयारी CBI के तरफ से की जा रही है कॉंगर्स नेता और महराष्ट विधान सबा में विपाक्ष के पूर्व नेता रादा कृष्ण विख्य पाठल बीजेपी में शामिल हो सकते हैं बीजेपी से एहमद नगर से लोकसबाद चुनाव जीते हैं खबर है कि रादाकृष्ण विख्य पाठल के साथ चार और विधाई पी बीजेपी में शामिल हो सकते हैं और रादाकृष्ण विख्य पाठल को महराष्ट सरकार में मंत्री भी बनाया जा सकता है अधे कदर काम करना रहा होते हैं अधे यह बात तो सही है कि विख्य पाठल साब बीजेपी में आना चाहते है और लगबक यह तय हो चुका है खाली उसका उप्चारिकता बाकी है आने की मुझे लगता है तीस तारिक को मानने है पंत्रबदान मोजी साब का जब और शुरो मनी हो जाएगा पूरी तरह से कंफर्म हो चुका है कि विखे पाटिल जी जो कॉंग्रेस के नेता भी थे प्रतिपक्ष के नेता रहे विदान डाउन में वो बीजेपी में आ रहे हैं और कॉंग्रेस के लिए बड़ा जटका जटका क्या भी जटका तो लोग सबा में इतना बड़ा मिला है उनको पूरे माराष्टर में एक जगा ओभी थोड़ी गलती से वहाँ पर आ गई है लेकि कॉंग्रेस को पूरा सफ़ाय माराष्टर में हुआ है जटका क्या उनको जटके के बाहर हो नहीं गया है मुझे से लगने है और मुझे लगता है कि कोई भी कॉंग्रेस राष्टावदी में रहना नहीं चाहता है सब लोग छोड़ रहे है और सभी पाइपलेन में है जहाँ जहाँ भी पॉसिब हो लोगा हम लोग उनको पार्टी में ले रहे है आने वाले चार महीनों में विदान सभा का होना है विखे फाटील के आने से भारती जनता पार्टी को कभी फाइदा हो ने मैंने कहा है उनके आने से तो फाइदा हुआ यह तो लोगसभा के समय ही उन्होंने उनके लिजन अटके सुझे विखे पड़ी लॉक्टर उनने प्रवेश किया उनका हमने टिकेट दिया और अच्छे भारी ओटों से वो चून को भी आ गया है जिसी दो एक गड़े अपने इलाके में अच्छे कदार नेता है बड़े नेता है एक अलग सामराज्य उनका है सहकार कोप्रेटिव में है एजुकेशन में है पॉल्टिक्स में है उनका बढ़ा नाम है वापन जोरो उनक झाल झाल